Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Basant Panchami का पर्व हर साल माघ मास के शुक्ल पक्ष के पांचवें दिन मनाया जाता है। basantpanchami के दिन से ही वसंत ऋतु की शुरुआत होती है। इस दिन माँ देवी सरस्वती की आराधना की जाती है। इस दिन लोग पीले रंग का वस्त्र पहनकर सरस्वती माँ की पूजा करते हैं। इस बार basantpanchami का पर्व सोलह फरवरी मंगलवार के दिन मनाया जाएगा। सोलह फरवरी को तड़के तीन बजकर छत्तीस मिनट पर पंचमी तिथि प्रारंभ हो रही है, जो सत्रह फरवरी को सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट तक रहेगी। basantpanchami का पर्व सोलह फरवरी को ही मनाया जाएगा। basantpanchami की पूजा सूर्योदय के बाद और पूर्वाह्न से पहले की जाती है। basantpanchami को श्री पंचमी भी कहते हैं। इस दिन लोग विद्या की देवी सरस्वती का आराधना करते हैं। शिक्षा प्रारंभ करने या किसी नई कला की शुरुआत करने के लिए आज का दिन शुभ माना जाता है। आज के दिन कई लोग गृह प्रवेश भी करते हैं। मान्यता है कि इन दिन कामदेव पत्नी रीति के साथ पृथ्वी पर आते हैं, इसलिए जो पति पत्नी इस दिन भगवान कामदेव और देवी रीति की रति की पूजा करते हैं तो उनके वैवाहिक जीवन में कभी मुश्किलें नहीं आती है। इस दिन लक्ष्मी और भगवान विष्णु पूजा करने का भी विधान है। मान्यताओं के अनुसार ज्ञान की देवी मां सरस्वती शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को ब्रह्मा जी के मुख से प्रकट हुई थी, इसलिए basantpanchami के दिन मां सरस्वती की पूजा की जाती है। इस दिन पूरे विधि विधान से मां सरस्वती की पूजा करने से वो प्रसन्न होती है और भक्तों की सारी मनोकामनाएं पूरी करती है। इस दिन पीले वसंती या सफेद वस्त्र रंग धारण करें। इसके बाद पूर्व या पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुख करके पूजा की शुरुआत करें। मां सरस्वती को पीला वस्त्र बिछाकर उस पर स्थापित करें और रोली, मौली, केसर, हल्दी, चावल, पीले फूल, पीली मिठाई, मिश्री, दही, हलवा आदि प्रसाद के रूप में उनके पास रखें। मां सरस्वती को श्वेत चंदन और पीले तथा सफेद पुष्प दाएं हाथ से अर्पण करें। केसर मिश्रित खीर अर्पित करना सर्वोत्तम होगा। हल्दी की माला से मां सरस्वती के मूल मंत्र ओम सरस्वती नमः का जाप करें। शिक्षा की बाधा का योग हो तो इस दिन विशेष पूजा करें, उसको ठीक किया जा सकता है। न्यूज़ रूम से Amazing World की report.
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.